नमस्कार दोस्तो मैं रामुकुमारियाद एजुकेशन क्लासेस रामु में आपका स्वागत करता हूं दोस्तो आज का हमारा जो प्रैक्टिस सेट नम्मर चार है और यह TET से रिलेटेड है तो अगर आथ TET एक्जाम की तैरी करते हैं तो आप इस प्रैक्टिस सेट को जरूर पर्यावरान तो चार भीसेओं को इसमें समलित इसलिए नहीं किया गया क्योंकि उत्तर बताने से कोई मतलम नहीं रहेगा इसी लिए इन चार पर्षणों को मैंने सिर्फ इसमें कवर किया हूं तो चलिए दोस्त अब सीधे चलते हैं प्रेक्टीच सेट कर चुका हूं तीन प्रेक्टिस सेट करा चुका हूं यूपीटेट से रिलेटेड तो उन भी प्रेक्टिस सेट को अब लगा लिजेगा काफी मोश्ट इंपोर्टेंट प्रस्ण उसमें कवर किये गए तो चलिए सीधे हम बालमनोविज्ञान को पहले कवर करते हैं बालमनोविज्ञान का जो पहला प्रस्ण है कि थोड़ा इसको जूम कर देते हैं चलिए पहला प्रस्ण कर रहा है कि बुद्धी का एकल घटक या एकल अब्य सिधान्त की दिया था तो जो बुद्धी का एकल घटक का सिधान्त है वो दिये थे किसने दिया था तो वो दिये आफ्रेट बीने ने दिया था तो आपसर नम्मर C सही हो जाएगा इनको बुद्धी का जनक भी कहा जाता है आफ्रेट बीनेट को अब चलते हैं प्रश्ण नम्मर दूसरे पर प्रश्ण नम्मर दूसरा का रहा है कि बहर मुखी प्रविर्त के ब्यक्ति होते हैं तो बहर यह पूछा गया प्रश्ण है तो आप इस प्रश्ण को ध्यान में रखेगा यह वाला विकल्प सही हो जाएगा अब चलते हैं प्रश्ण नम्मर अगले और अगला प्रश्ण का रहा है कि समाजिक पैमाने की विदी के अनुसरे इनमें से शूपरस्टार अती मानव होता है जिसे क्या अती मानो सूपरिश्टार मानो कौन होता है समाजिक पैमाने की अधार पर तो जो होता है वो होता है कौन से होते हैं तो वो होते हैं ज्यादा तर लोगों द्वारा चैन किया गया जो बेक्ति होता है उनको सूपरिश्टार का आ जाता है जो लोग प्री होते हैं अब चलते हैं प्रश्ण नमर चार प्रश्ण नमर चार कर रहा है कि ब्यक्तित्त के मुल्यांकन हेतु प्रियुक्त सब्द साचारी परिच्छन विदी का परियोग जो यूंग है तो यह काफी इंपोर्टेंट प्रश्ण है शब्द से आच्यारे परिच्छन का परियोग किसी ने किया था तो यूंग ने किया था और किस सन में किया था इस प्रश्ण में पूछा गया तो किस सन में किया था 1910 में किया था आप सन नमर डी वाला सही हो जाएगा अब चलते हैं प्रश्ण नमर पांच और प्रश्ण नम अब चलते हैं प्रश्ट नमर छाटमा प्रश्ट नमर छाटमा का रहा है कि इनमें किस से घटक के परभाव से सैचिक पिछड़ापन नहीं उत्पन होगा तो किस घटक के परभाव से सैचिक पिछड़ापन नहीं होगा तो वो है परिवार का पेशा पेशा का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है पिछड़पन के कारण में तापसर नमर सी सही हो जाएगा छटवा का अब चलते हैं प्रश्ट नमर सात्वा और प्रश्ट नमर सात्वा का रहा है कि समान आयूवर्ग के शंबंद अनिशा पाटियों से जब किसी चात्र की तुलना की जाती है तो उसमें ए सीची कमी द्रिश्टी गोचर होती है ऐसे बच्चों को किया कहते हैं तो ऐसे बच्चों को हम पिछड़ा बालप की संग्या में रखतें तापसर नमर 2 वाला विकल्पसएर हो जाएगा अब चलते हैं प्राश् प्रश्रिजन नम्मर आठ का रहा है कि कि स्रीजन सिल मानो मस्तिक्ष्ट त्वारा संबंदों को रुपांतरित करके नई विषेवस्तु का रचनात्मक शरीजन कर नया अंता संबंधों का विकास करनी की सकति का प्रियाय है यह परिभासा है और किस ने कहा था यह जो परिभासाएं है इसको कहने वाले बेक्ति कहन जुन है इसकी नर्साहाब महोदेजी ने स्रीजिनात्मक बालक की ब्याक्या गेता आपसा नमर सी वाला भी कल्प सही हो जाएगा आठवा का अब चलते हैं प्रश्ण नमर नौ और प्रश्ण नमर नौ करा कि आई पी सी आई पी सी का पूरा नाम क्या होगा तो यह बहुत ही सरल प्रारंबिक विकास मुख्यता किस पर निर्भर है तो जो बालक का प्रारंबिक विकास मुख्यता किस पर निर्भर है तो आपसान के हिसाब से माता और पिता पर निर्भर होता है प्रारंबिक तो आपसा नमर ए वाला भी कल्प सही हो जाएगा अब चलते हैं प्रश्ण न अनुवांसिकी नियम के जर्यें विशिलेशित किया जा सकता है तो वो है विवेदी का नियम यानि कि थोड़ा बहुत अंतरपा जाता है आपसन नमर B वाला विकल्प सही हो जाएगा 11 का अब चलते हैं प्रश्ण नमर 12 प्रश्ण नमर 12 कर रहा है कि जिसकी जिग्यासा चात्र को प्रेडित करने में निम्न में से कौन एक कारगर उपा है तो कौन एक कारगर उपा है तो वो जो उपाय हुआ है प्रसंसा सबसे ज़्यादा महत्पूर तो आपसे नमर B वाला विकल्प सही हो जाएगा 12 का आप चलते हैं प्रस नमर 13 पर प्रश्ट नम्मर 13 कह राए कि खेल के जरिये बच्चों में किस प्रकार का विकास संब्व होए तो खेल के जरिये जो बच्चों में हैं इसमें जुजीतिने भी विकल्प हैं शभी का विकास किया जा सकता है काफी मुहत्पूर्ण खेल विदी होती है तो आपसन नमर डी वाल अभी कल्व सही हो जगा तेरा का चलते हैं प्रशन नमर चौदा पर प्रशन नमर चौदा का राए कि ए क्या बुद्धिमान माता-पिता यानि अभिभावक जो होते हैं की बच्चे शंताने शदय पढ़ाई में तेज होते हैं इसको आप हां कहेंगे या ना कहेंगे आपको आपसन मैं दिखा रहा हूँ देखि आपसन A है है आपसन B है नहीं तो देखि ऐसा थोड़ी नहीं कहा गया है कि जिसके माता-पिता पढ़ने में तेज हो तो उनके बच्चे भी वैसे ही होगे तो इसका जो विकल्प सही होगा वो होगा नहीं होगे तो आपसन नमर B वाला विकल्प सही हो जाएगा अब चलते हैं प्रश्ण नमर 15 पर प्रश्ण नमर 15 कर रहा है कि निर्धन परिवार के बच्चे जो छोटे आकार के परिवार में संब्रिध हैं उनको विकास के बहतर वातावण पाने के मौके होते हैं क्योंकि उन्हें बड़े परिवार के निर्धन बच्चों की अपेच्छा मतलब जो छोटे परिवार के बच्चे होते हैं, उनको बड़े परिवार के बच्चों से ज्यादा विकास के औसर मिलते हैं, तो उसको हम क्या कह सकते हैं, उसको हम कह सकते हैं, उन्हें बेहतर परिस्तिती का प्राप्थ होता है, तो आपसन नमर D वाला विकल्ब जो है, पंद करने की दो विध्यू में एक सने परक सजा एऊंग, उद्धेस से परक सजा समलित होती, एक सने परक और एक उद्धेस परता, आप सन्मर B वाला बिकलत 16 का सही हो जाएगा, अब चलते हैं प्रस्ण नम्र 17 का रहा है, कि जीवन के शुरुआती और दरान यदि किसी बासा को सी लिया जाता है तो हर बच्चा एकल मूल पैत्रिक यानि भासाई बासक निवासी की भांती प्रवाह प्राप्ट कर सकता है तो आपसा नमर बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा और बाकि इससे अलग रिलेटड है इस प्रशन से तो आपसा नमर बी इस पर ज्यादा बात नहीं करेंगे अब चलिए प्रशन नमर अठारा और प्रशन नमर अठारा का यह की आई के मद्द एक बच्चे की भासाई विकासतर कितनी प्रतिसत्कीर रहती है बढ़ता है लगबग तो वह होता है दो से दस प्रतिसत्कीर आपसा नमर बी वाला विकल्प सही हो जाएगा अब चलते हैं प्रशन नमर 19 और इसमें कह रहा है प्रशन नमर 19 में कि मानवो या मनुस्यों के विकास की सबसे तिब्र गती होती है तो सबसे तिब्र गती मनुस्य की विकास किसमें होती है आप लोगों के शामने विकल्प और सबसे तिब्र गती कि अगर हम बात करें तो क आसा वास्ता में सबसे विकास ज्यादा सारीर का होता है लेकिन कीशोरा वास्ता में सबसे ज्यादा विकास मस्तिस का होता है इस काफी important POINT को याद रखेगा काफी प्रशनी इस वाके से बने हुए हैं तो आपसन नमर B वाला विकल्प सही हो जागा होने इसका आप चलते हैं प्रस्ट नमर 20 पर सैफिलो कॉडल प्रविर्ति के सिदान्त के अनुसार सारीरिक विकास होता है साइफिलो कॉडल प्रविर्त के सिदान थे उसमें सरीर विकास किस से रिलेटेड है तो वो जो सरीर विकास हो सीर से पैर यानि कि पहले सीर का विकास होता है उसके बाद पैर काता आपसा नमर ए वाला विकल्प सही हो जाएगा निकटवर्ती से दूरस्त विकास के अंगो का बात होता है तो पहले हिर्दे के नजदीक वाले अंगो का विकास पहले होता है और बाद वाले अंगो का विकास बात में होता है ये विकल्प भी वाला काता है और विकास के दो पररूप होते ही इन दूनों पररूप को आपने बता दिया 20 का वाला भी कल्प सही हो जाएगा आप चलते हैं प्रश्ण नमर 21 कर रहा है कि गर्भ धारण से सिसु के जन्म की अवधी को कहते हैं हम क्या कहते हैं तो उसको हम कहते हैं प्रशाव पूरुकाल कहा जाता है तो आप से नमर सी वाला भी कल्प सही हो जाएगा अब चलते हैं प्रश्ण नमर 22 पर और प्रश्ण नमर 22 कर रहा है कि जीन प्याजे द्वारा परिवासित चरण जिसमें ग्यानात्मक विकास की सुरुवात सिसु द्वारा अपनी समेंदन स्विबेक यूंगतिविद्यों का इस्तेमाल दु पूर्व आवस्था उसको कहा जाता है तो आपसा नमर बी वाला भीकल्प सही हो जाएगा यह दूसरी आवस्था में आता है याद रखिएगा आप चलते हैं प्रश्ण नमर 23 रेशा जाई दबा परिच्छन जो ब्यक्तित्त का मुल्यांगन करने के लिए इस्तिमाल किया लेकिन अगर कारत का सिद्धानथ है तो थांडाई पर जाएगा और अब चलते हैं प्रशन नमर 25 पर शम्मु बुद्धी का सिदान थस्टन पर जाईएगा अब चलते हैं 25 अपने आसपास के वातावरण के साथ समझस बैठाने की छमता में बुद्धी मता का शंबंध जोड़ने वाला बैज्ञानी कौन था तो आसपास वातावरण के साथ जोड़ने वाले बैज्ञानी जीन पिया जे ता आपसा नमर ए वाला बिकल्प सही हो जाएगा ठीक अब चलते हैं प्रश्ण नमर 26 का रहा है कि थंडाई का सिदानत इन वे से किस वर के तहत सुचिवद्ध किया जा सकता है थंडाई के सिदानत को तो थंडाई के सिदानत को हम किसके सिदानत के अंतरकत तो ये जो सिदान थे इनका बेहरवादियों के अंतरगत आता है तापसर नमर A वाला भी कल्प सही हो जाएगा अब चलते हैं प्रश्ण नमर 27 पर प्रश्ण नमर 27 कर रहा है कि द्वानी की गति के अनुक्रम उसकी सनरचना को वी नियमित करने के नियमों से संदर्वित बासा का घटाए अब्य कालाता है तो उस बासा को हम क्या कहते हैं तो उस बासा के अगर बात करें तो द्वानी उच्चारन विग्यान उसको कहा जाता है तापसर नमर C वाला भी कल्प सही हो जाएगा 27 का अब चलते हैं प्रश्ण नमर 28 प्रश्ण नमर 28 कर रहा है कि इन में से प्रकार सर्जी के शमाने तथा अनुपातिक विकास को प्रभावित करती है तो कौन सी गरंती है तो वो गरंती कौन सी है वो गरंती है थायराइड गरंती तो यह गले में होती है तो यह थायराइड गरंती नहीं होगी प्यूस गरंती को नियान करती है तथा इस प्रकार सर वालबी कल्पसाई हो जाए ठीक वह गरंथी है नहीं पहरा थाराइड गरंथी उसको कहते हैं अब चलते हैं प्रश्च नमर 29 और प्रश्च नमर 29 कर रहा है तो आपसे नमर भी भावनाओं का प्रफुटन जन्म के साथ होने लगता है तो यह जो भावनातों संबंद नहीं र B वालब कल्फ 25 का सही भावनाओं के उत्पती सारेलिक परिवर्तन के साथ सुरू होती है यह भी जही बात है लनाचांके सारी विकास में असंबंध होता है चलते है प्रश्च नमर 30 पर जो मनुबि ज्यान का सेसन था तीस प्रस्णों का उसका लाश्ट प्रस्ण एक सिसू का समाजी विकास निर्भर होता है तो एक सिसू का जो समाजी को से बहुत उसकी अन्य लोगों के साथ अंतक्रिया पर शिचू को मिलने वाले प्यार अपनत्व पर और सभी हो जाएगा आप से प्रष्ण किस सब्द का संदी विक्षेद सूधा नहीं है सूधा नहीं है आपको छाटना है तो इसमें जो सूधा नहीं है संधिंवगशेद नहीं तो आपसा नम्मर ये वाला भी कल्प सही हो जाएगा 31 का और बाकी सदा पलस ए सदे और पित्रानुमति पित्रनुमति परमादा और ये सभी सही है तो आप चलते हैं अंगले प्रश्ण बत्तिक पर कौन सा सब्द कामदेव का पारवाची नहीं है तो देखें कामदेव का पा आप चलते हैं प्रश्ण नम्मर आप ये थिसफ पर प्रश्ण बत्तिक प्रश्ण नम्मर को टिरंतिकолет अल्फप्र प्राण पहला तीसरा दूसरा गोंतिक और प्राण दूसरा अगले 36 प्रस्च बहुवीरी समाज का उधारन नहीं है इसमें 22 सिंगहा तो 12 सिंगहा ये जो बवुवीरी समाज का उधारन है और इसमें जो बविरी समाज का उदार नहीं पसेरी तो ये बविरी समाज का नहीं आपसा नमर A वाला भी कल्प सही हो जाएगा 36 का होता है वो उसको आपने हिसाब से डंग से पढ़ लीजेगा क्योंकि काफी उसमें से हर साल फ्रश्ण बनता है और काफी लोग उस चीज़ को गलत करते हैं रगुपती सब्द किस शमाज का उदारन है तो वह उदारन है भुबरी शमाज का अब चलते हैं प्रश्ण नमर अगले 49 शंस्कृति की दूसरी मंजील है संस्कृति की दूसरी मंजील है का अर्थ क्या हो सकता है तो संस्कृति की दूसरी मंजील के गरम बात करते हैं चितरंदर मुल्यों का संद्चन संगीत कल आदी का संद्चन और परंपरा और र आपसन दीवाले कि अहलुकत कर दिक रहा है कि इसमें अनुस्वार लगा है और बाकी तीनों विकल्प यण शंदी का उदारन है तो डी वाला विकल्प एक तालिस का सही हो जाएगा आप चलते हैं प्रश्ण नमर ब्यालिश और किस शब्द में विसर्ग शंदी नहीं है विसर्ग शंदी किसमें नहीं है आपको इसमें से डूड़ना है तो इसमें जो विसर्ग संदी नहीं है अनुस्वार में विसर्ग संदी नहीं है आप चलते हैं प्रश्ण नमर ब्यालिस का अब चलते हैं प्रश्ण नमर तीरालिस किस शब्द में कोई भी उपसर्ग वे नहीं है उपसर्ग नहीं है तो किसमें उपसर्ग नहीं है, तो उपसर्ग नहीं है, स्वास्त में उपसर्ग नहीं है, आपसर नमर D वाल अभी कल्प सही हो जागा, 43 का, अब चलते हैं प्रश्ण नमर 44 पर और प्रश्ण नमर 44 का रहा है, कि अधी उपसर्ग से बना शब्द नहीं है, अधी उपसर्ग से आपसे नम्मर सी वाला सही हो जागा 45 का अब चलते हैं प्रश नम्मर अगले और आपको पढ़ना है पहले गध्यांस पढ़कर पढ़कर फिर आपको उतर देना था चलिए जल्दी जल्दी पाध्यांस को पढ़ते हैं पढ़कर आपकी संस्कृति किसी दो मंजील मकान की तरह होती है पहली मंजील पर एक दम मूल भूत मगर चितरंजन जीवन मूल होते हैं इसमें परसपर साकारे नयाय शंदर जैशे मूल भूत तत्वाते हैं ये मूल समाज से परे होते हैं पहली मंजील पर दूसरी मंजील का निर्माण किसी समाज की विशिष्ट अवसकता के अनुरूप होता है ठेक, पहली मंजील पर दूसरी मंजील जो निर्माण होता है किसी विशिष्ट अवसकता को रूप में होता है समाज में और धार्मिक एतिहासिक परंपरा आर्थिक लेंदेन इस्तिरी पुरु संबंद और पारिस्तिती जिन्नि अन्य मुल्यों का निर्माण में योगदान होता है यह व्यवस्था मूल्त सनरचनात्मक होने के कारण तरह तरह के परति प्रंपरा रूडी और अंधविश्वास का शड़ा शा पिजरा बनाती है इससे पहली मंजिल के मूल भूत मूल्यों की अपेच्छा होने लगती है शमाज को ब्रहमित होने लगता है कि दूसरी मंजिल की मूल भ्यवस्था ही अपनी सच्ची संस्कृती है ब्रहम में कई तरह की विकृति उत्पन होती है जो शमाजिक परिवर्तन से संगर्ष करने लगती है वस्तुता आज इसी परिस्तिती को मात देकर नई संस्कृति का निर्माण करना देश के समाज सामने शब्षे बढ़ाकार है इससे में सिच्छा पद्धती और प्रच्षार माध्य मत्मूर भून का नेवा सकते हैं सिच्छा से भावी पीडी पर संस्कृति निष्टा के शंशकार डाले जाते हैं हमारी सिच्छा इस कटोती पर खरी नहीं उतरती है शमाज में विशमता की खाई चोड़ी करने में ही इसका योगदान रहता है यह अमीरों की दोस्ती और गरीबों की दूस्मनी हो गई है एक ठीक ठीक पाट साला में बच्चे को परवेश दिलाने में 20,000 रुपे तक का हफता भी देना पड़ता है यह था हमारा गर्द्यान्स था परद्यान्स लिख दिया गलती से अब चलते हैं प्रशन नमर 46-50 तक प्रशन इसी से रिलेटड आपको गध्यान्स से देना है तो 46 वह प्रशन करा है कि परंपरागत शकारी न्याई तथा संदरी को संस्कृति के मूल तत्त क्यों कहा गया है तो क्यों मूल तत्त कहा गया है अब गध्यांस में इसको ध्यांस से देखिएगा देखिए संस्कृति को मूल तत्त इसलिए कहा गया है क्योंकि इसमें समाज के अधिक आस्था होती है समाज का अधिक इसमें क्या होती है आस्था होती है देखिए भारत में तो सबसे ज़्या में रखिएगा अब यह तो खावी बढ़ा प्रस्न है तो इसको चोड़ा करना पड़ेगा चलिए इसको देखते हैं संस्कृति के मूल उतत्तों की अपेच्छा क्यों होने लगती है तो वह होने लगती है क्यों तो वह होने पूरानी रुढिया और परमपराएं हम पर हावी हो जाती है और हम ठीक परकार से नहीं सूच पाते हैं तो उपेच्छाएं होने लगती है तापसा नमर बी वाला भी कलप सही हो जागा 47 का अब चलते हैं प्रश्ण नमर 48 पर और प्रश्ण नमर 48 कर रहा है कि संस्कृति को दो मंजिल मकान की तरह क्यों बताया गया है संस्क संस्कृति को दो मंजिल मकान की तरह इसलिए बताया गया है क्योंकि उसका समद्ध उच और निम्न वर्ग दोनों में हो गया है यानि उच वर्ग में और निम्न वर्ग में बाट रहा है तापसा नमर सी वाला भी कलप सही हो जाएगा 48 का अब चलते हैं प्रश्ण नमर 49 और उचित पर चार पर सार्थ आपसा नमर डी वाला भी कलप सही हो जाएगा 49 का अब चलते हैं प्रश्ण नमर 50 सिच्छा पद्धती सफल क्यों नहीं हो रही है उस गध्यांस के हिसाब से क्योंकि वह अमीरों और गुरुवों के बीच खाई चोड़ी कर रही है जो हमारी संस् अब चलते हैं प्रश्ण नमर एक्याउन और इस्तरी पुरुष में प्रियुक्त समास तो इस तरी पुरुष एक दूसरे के भी प्रिक्तार्थ हैं तो हम किस पर जाएंगे अब हम इस पर जाएंगे दो अन्द परता अब से नमर सी वाला भी कलप सही हो जाएगा अब चलत सब्द चण में या सिग्र तूटने वाला खंडहर यह एक असुद्ध सब्द की श्रेणी में आ रहा है सब्द है असुद्ध सब्द सब्द असुद्ध है तो आपसे नमर ए वाला विगल्प सही हो अब चलते हैं प्रश्ण नमर तीन पर पर और तीरपन कर रहा है तो देखिए जो असुद्ध सब्द है यह बी वाला विगल्प हो जागा तदो पुरांत नहीं होता है तदू परांत होता है ठीक यह कापी प्रश्ण पूछा गया है इस सब्द को याद रखिएगा आपसे न सुद्ध उचारन का इसको ight令 है सब्दस्ध करते हैं संद में पौहता आप से नमर बी वाला विखल्प स होज़ हो जागा चाहन का अब चलते हम प्रश्ण नमर 75 और परश्ण मिर्पध महाँ कर रहा है कि अीज पासा सन रचना में अपिचित बासा के प्रमुक अंग होते हैं तो अंग की हम बात करें तो इसको दो अंग होते हैं अपसर नमर बी वाला भी कल्प सही हो जाएगा अब चलते हैं प्राश्ट नमर 56 प्रात्मिक अस्तर पर बांसा अध्यन में मुख्य तत होगा तो प्रात्मिक अस्तर में बांसा अध्यन के लिए मुख्य तत जो है वो है उचारण की अस्पश्ट अब चलते हैं प्रात्मिक अस्तर पर बांसा अध्यन में मुख्य तत जो है गलत है इसमें से गलत यूग में आपको चाटना है तो कुत्ता का पिल्ला नहीं होता है यहां तो आपसन नमर ए वाला ही भी कल्प मिल गया गलत है अब अगला प्रश्ण अवर शब्द का विलोम तो अवर का जो विलोम होता है वो होता है प्रवर और आपसन नमर सी सयो जाग और चलते हैं परस्ट मर्च उसम्हों और महा प्राण वर्धों और जाएका वाला उस मेंदाध को याद रखिए विकल्प है अंत और विदेस शब्दों के ख्रम प्रत्य का शुद्द विकल्प है और जो विकल्प है तो ग्ली मेंदाम पट कर दिक हाग है तो यह यः और यह और यह और इस मैंसे जो सुद्द विकल्प के 好啦 करते हैं मी से कोई नहीं हो सकता आपस नमर D वाला भी कल्प सहर जागा शाठ का तो यह थे हमारे अब हींदी के हमने प्रश्णों को कर लिया अब चलते हैं अगला टॉपी कौन साथ है संस्कृत, संस्कृत के भी तीज प्रश्ण देखते हैं, तो चलिए सीदे हम प्रश्ण पर चलते हैं अब देखिए प्रश्च नमर 16 का यायत? मैं वाच्च परिवर्तन होगा, तो जब आप इसके वाच्च परिवर्तन करेंगे healthy वाच्च है इसका परिवर्तन होगा वह कौन्जा लगा? बालका हसंती ठीक यह भावाचस से हमने इसको कृत्वाची में कनवर्ट किया हूँ तो आपसे नम्मर ए वाला भीकल्प सही हो जाएगा 61 का 62 प्रश्ण कह रहा है वाची 3 होते हैं आपको पता यह सिक्षण प्रक्रिया किस सीमा तक सफल है इसका पता लगाया जा सकता है तो इसका पता सिर्फ मुल्यांकन से ही लगा सकते है अपसे नम्मर ए वाला भीकल्प सही हो जाएगा अब चलते हैं प्रश्ण नम्मर तीरश्ट और प्रश्ण नम्मर तीरश्ट कह रहा है कि अच्छे पठन के गूण किस में बताएगा यहे तो जो अच्छे प्ठन के का किस विधी से है अरे यार हितो पदेश का शंबंद किस विधी से है गलत पड़ दिया मैंने प्रश्ण हितो पदेश सब्द का शंबंद किस विधी से है तो हितो पदेश जो है उसका संबंद जो है किस विधी से तो है कहानी कथन विधी से तापसर नमब बी वाला विकल्प सार्वादिक महत्पूर्ण है कि उनका क्या होना चाहिए करम बद्यकरत्या का सिधान्त महत्पूर्ण सावधी महत्पूर्ण जो कठीन उच्छारन वाली द्वनिया होती है तो उनके लिए हम कर सकते हैं कि आभ्यास दोबारा उनको ला सकते हैं तो आपसर नमर सी वाला भी कल्प सही हो जागा 65 का अब चलते हैं प्रश नमर च्छाचट और च्छाचट का रहा है कि अर्थ समझने ते हुए वैदिक मंत्रों को सस्वर पाठन को को कहा जाता है तो जो अभी समझ रहे हैं और उसको सस्वर वाचन भी कर रहे हैं तो परायण दिदी के अंतरगत आती है सापसर नमर एवाला भी कल्प सही हो जागा 66 का अब चलते हैं प्रश नमर शर्षट और प्रश नमर शर्षट का रहा है कि हरी हरी प्लस सेते में संदी किस सुत्र से होता है चलते हैं प्रश नमर अर्ष नमर शर्ष नमर और अर्ष नमर अर्ष नमर और सुत्कर अधारा कि पूरू पढ़स और श्रष नमर यह समास वाचीए संख्यावाची हो वह समाश होता है द्विंगु शमाश शरल प्रश्ण यह वाला भी कल्पसाई हो जाएगा अगले प्रश्ण सत्तर पर चलते हैं और यह काभी महत्मों प्रश्ण है पट्टु पुट पाक प्रती कासु रामस्य करुणु रस किस कभी से शंबंदी थे यह कि चलते हैं प्रश्ण नमरे कातर प्रश्ण नमरे कातर का रहा है कि क्वा सूर्य प्रभाववश क्वा चालप विश्या मती पंक्ति किस ग्रंद से उद्गृत की गई तो यह जो पंक्ति है यह रगुवंसम से लिगा यह आपसे नमरे वाला भी कल्पसाई हो जाएगा अगल छलते हैं प्रश्nant ममर 33 और प्रश् republican टील क करा के क्रिति सब्ड में और सब्सक्राइं कि तो इसमें तो कृष्टरी सर्थ करें अगला प्रश्न चवन्हें गंगम में कौन सा समास है यह निए समास ही होगा अभ्श्न जयाँ अब चलते हैं पर 2020 किरत अर्जुनियम में अर्जुन भगवान शंकर्षे किश अस्तर की प्राप्ति करते हैं तो जो भगवान संकर्षे हैं यह किश अस्तर की प्राप्ति करते हैं संकर्षे किरत अर्जुनियम में सीव और अर्जुन के युद्ध का वाडन किया गया है मतलब होता है संकर और अर्जुन क्या दिया एक नाम स्वाले और इसमें अर्जुन भगवान संकर से किस अस्थर की परापपत किया वह असे सर्श्तकी तो पस्पत्य स्थर की करते सभोल हैं अब उत्तर रामचर्टम क्रिती किनकी जो किई प्रक्र mega बॉक्र की किता से प्रस्था क्लती प्रस्था आपका प्रस्था नम्मर prestita शरल प्रस्था को अग्लेले सब्सक्राइब कता था हिस्था हो जाएगा और आगले प्रस्था इसमें जो अगर संधी के बात करें तो इसमें संधी स्वरसंदी के अंतरगत की आता है तो 79 का नयक का संधी बीक्षेद होता है तो नयक का नय से बाना है तो इसके लिए जो है यह नाडगवी कारम यानि जिसके कारण जिसके सरीर में कोई विकार उत्पन हो जाता है उसमें तिर्थिया भीवक्ती भीवाला विकल्प सही हो जाएगा अब चलते हैं प्रश नमर 82 और परस्माइपदी देने के अर्थे में दाधातु में प्रथम पूरुस बहुबचन में रूप चलेगा तो परस्माइपद में दाधातु का रूप प्रथम पूरुस बहुबचन का रूप पहुबचन का जो सब्द है दाधाति दत्तह दाधाति दापसा नमर सी वाला विकल्प सही हो जाएगा 82 का का काफी most important यह धातु रूप आए 502 होता है तो आपसा नमर डी वाला विकल्प सही हो जाएगा संख्या कभी पढ़े तर पीछे से पड़ेगा 57 यानि 500 दोएधिक यानि दू आपसा नमर डी वाला विकल्प सही हो जाएगा आप चलते हैं प्रश्ण नमर 84 जल दी जल निदी पद में परयाई सब्द है तो वो आएगा जल में निदी करने वाले को हम परयाए है तो आपसा नमर समुद्र सही हो जाएगा ठीक जल निदी उसको कहा जाता है समुद्र को अब चलते हैं अगले प्रश्ण और अगला प्रश्ण 85 प्रश्ण है कि नदी सब्द में सब्तमी विवक्ति एक वचन में र हो जाता है ठीक आपसा नमर सी वाला विकल्प सही हो जाएगा 85 अब चलते हैं प्रश्ण नमर चीयासी कराकि असुदवाके का चैन केजिए अतो इसमें आपको असुदवाके छाटना है तो रामा स से बिना जीगे तुम नोटसते बीना के योग में तिरतिया और दूतिया पंच्यमी होता है तो इसमें देखे, रामा से यह जो विगल्ब से जो सश्टी में आ जाता है रामा-्याम तो यह सश्टी में आ जाता है तापसर नमर डी वाला विगल्ब सही हो जाएगा पाकी दूतिया तिरतिया और पंची में ये तीनु रूप जो है तीनु में बीना की युग में रूप चलता है तापसर नमर डी वाल अभी कल्प सही हो जाएगा अब चलते हैं प्रश्ण नमर 87 ब्रयत्री में नहीं गिना जाता है तो किसन एक ट्रिक है किसन याद रखेगा क आपसर नमर डी वाल अभी कल्प सही हो जाएगा अब चलते हैं अगले प्रश्ण और अगला प्रश्ण करा है कि लता कुछ गुंज जनमंद वाद दील पुंज चपलयन में अलंकार है तो इसमें आपको अलंकार पूछ रहा है और अलंकार कौंसा अनु प्रास अलंकार ता आपसर नमर बी वाल अभी कल्प सही हो जाएगा अब संस्कृत वाले पोश्ण का लास्ट प्रस्ण देखते हैं जिवेश्व मावना श्रिष्टावाक के मेरे खांकित पदमें विवक्ति सुत्र है तो देखिए जब आप से यह लग जाए ना तो समझेगा कि यह सष्टी क यानि बहुतों में जब किसी यह को स्रिष्ट बताया जाता है तो आपसर नमर सी वाला भी कल्प सही हो जाएगा नब्बे का अब चलते हैं सीदे अगले परियावरण का टापिक और परियावरण में हम तीस प्रस्ण को देख लेते हैं ठीक और यह लास्ट टापिक है बच इससे जो विकास होगा वह होगा सम प्रेशन का शलकाता आपसर नमर सी आपसर के इकार्डिंग मारना है तो सी वाला भी गल्प सही हो जगा 121 का अब चलते हैं अगला प्रश्ण और अगला प्रश्ण का रहा है कि अर्थ सास्त की मूल बुद्ध आवदारणाओं को की शम जा ना विक्सित किया जा समझा विक्सित किया जा सकता है अर्थ सास्त की मूल बुद्ध आवदारणाओं को बाजार में रोल पले का ये जन्द करवा कर tv कर सकते हैं तो आपसर नमर फी वाला भी गल्प सही होगा इसका 112 का डी वाला भी कल्प अब चलते हैं प्रश्ण नमर एक सुपतेश पर्यावरण के अंतरगत आते हैं तो पर्यावरण के अंतरगत क्या हैं तो यह जितने भी दिये गये सबी पर्यावण के अंतरगत आते हैं तो आपसे नमर डी वाला भी कल्प सही हो जाएगा शारदा एक्ट काफी मुहत्पूर्ण प्रश्ण सारदा किसे संबंदी थे तो बाल विवास से अपसे नमर अगला प्रश्ण और अगला प्रश्ण है एगला प्रश्ण कर आए कि बच्चों के लिए सीखने के आउशर प्रदान करने के लिए आप इनमें से क्या नहीं करेंगी द्यान में रखिएगा अब देखिए क्या हम नहीं कर सकते हैं इसमें से तो उन्हें सही उत्तर अच्छी तरह समझा देगे यह थोड़ी नहीं होता ह अब चलते हैं प्रश्च नमर 126 चाहरे बच्चे के समाजी करन का पहला पाठ कहां से प्राप्त होता है तो परिवार से ही होता है अब चलते हैं प्रश्च नमर 27 प्रोटीन का स्रोत्तम स्रोत है सबसे चलते हैं और से श्वेद्वीन मैं पाया जाता है c वाला भी कल्ब 28 अर्जा का पिरामीड उटा है तो ऊर्जा का पिरामीड चलते हैं अगले प्रशन पर छात्रों के लिए सीखने के प्रमुक संसादन है है प्रमुक संसाधन की बात कि जाये गुआ गिभी वाला भी कल्प सही हcü सभी आजाएंग उसके अंत्रक recovered अगला अगला दुमृपान से होने वाला प्रमुख रोग करते तो cat तो चैंसर हो सकता है फेफड़े का इस नमर्ब वालबी कल्प सही हो जाएगा एक सो पतिस का अब चलते हैं प्रस्ट नमर्ब एक सो पतिस बूलते बूलते थक गया होगा है लोग वहाई मंदल में नाइट्रोजन गैस काफी सरल प्रस्ट है और यह सब को पता है बी वालबी कल्प सही हो जाएगा 88.09 प्रस्ट होता है विटामिन एक कमीश्य होने वाला रोग इतना सरल प्रस्ट रतवदी होता है ना रखेगा अब हर प्रस्ट कठीन होगा तो टेस्ट भी देने का मजा नहीं आता है तो विश्राम आवस्था में स्वस्त वेक्ति का हीरदय प्रती मिनट धड़कता है तो जब विश्राम आवस्था में तो बहतर बात सदान चीज यह आपसर नमरे वाला वीकल सही हो जगा है अब चलते हैं 136 प्रस्ट कर रहा है कि पर्यावरण कि अध्यान की कच्छा में विद्यार्थियों को खोज से संबंधित दच्चताओं का विकास करने हैं तो एक सीचक निम्नी में से किसका चुनाव करेगा पर्यावरण की अध्यान की कच्छा है वहिया और खोज से संबंधित दच्चताओं का विकास करना है तो किसका विकास करेगा किसका विकास करेगा देखिए विकलप आपको चारो दिखा देता हूं तो देखिए ऐशे पाठ्थ वस्तु जो विद्याले के दैनिक जीवन से चूड़ी हुई शमश्याओं से दैनिक जीव चात्र का अनुपात, एक अनुपात है, 30 का होता है, तो 37 का एवाला विकल्प सही हो जाएगा, एवाला विकल्प को ध्यान में रखिएगा, अगले प्रश्न पर चलते हैं, 138 और मौसम के द्रिष्टी कोण से उशन कटी बंदी परदेशों का परमुख लचने, उशन कटी ब बुल्डरम रेखा, विश्वत रेखा के आसपास का छेतर, उस कटी बंदी चेतर का हलाता है, 0 से 30 डिग्री उतर, 0 से 30 डिग्री नीचे का छेतर, उस कटी बंदी चेतर के अंतरगात आता है, तो आपसा नमर ये वाला विकल्प सही हो जाएगा, आप चलते हैं, प्रश्न नमर 140, दिन और रात होने का प्रमुख कारण है, दिन रात कैसे होई, अब पिर्थिमी का अपनी दूरी पर गूमना, चंदमा का अपनी दूरी पर गूमना है, ऐसा थोड़ी बात नहीं है, तो आपसा नमर 140 का सी वाला विकल्प सही हो जाएगा, काफी गुमाया प्रश्न ह अब चलते हैं, प्रश्न नमर 140 और अब 10 प्रश्न लगेंता है कि बचे हैं, बच्चों के सीखने के तरीकों पर सबसे पहले अध्यान करने वाले बेक्ति थे, तो कौन इसे बेक्ति थे जिनोंने अध्यान किया था, तो जीन प्याजे एक हैं वाई गुस की हैं, तापसा न नमर D वाला भी कल्प से जगा, 142 का D वाला भी कल्प, अब चलते हैं, प्रश्न नमर 143 और 143 का रहा है, कि पर्यावणा अध्यान की कच्छा में बच्चे के अनुभवों को महत्त देना चाहिए, क्योंकि, क्यों महत्त देंगे उनके अनुभवों को, तो वीसे को बच्च D वाला भी कल्प से जगा, 143 का, अब चलते हैं, प्रश्न नमर 144, यह प्रश्न कह रहा है, कि हमारे सरीर के किश अंगे के द्वारा अमोनिया को यूरिया में बदला जाता है, तो कौन करेगा या कृत्वे न करेगा, अब से नमर A भी कल्प से जगा, 144 का A अगला प्रश् अस्तर से दूसरे पोसक अस्तर तक का उर्जा का कितना भाग अस्थानांत्रित होता है, तो कितना भाग होला, दो से प्रती सत्वा न जाना, आप से नमर D वाला भी कल्प सही हो जाएगा, अब चलते हैं, 146 प्रश्न पर, यह प्रश्न कह रहा है, तो कि थोड़ा इसको होती है, तो इसमें सभी की हो सकता होगा, और भोकी भी होगी, अधाना का बनाना, अनमेशन विदियों, सत्यापन, तो आप से नमर D वाला भी कल्प सही हो जाएगा, 146 का, अब चलते हैं, प्रश्न नमर 146 और निम लिखित में से कौन वाई मंडल की, निम लिखित में से सुतंत्र नाइट्रोजन का स्थिरी करण करता है, तो कौन करता है, तो देखे, नाइट्रोजन की स्थिरी करण कौन बताएगा भाई आपको, तो नील हरीत सवाल जो है, वो बताते हैं, ताप से नमर A वाला भी कल्प सही हो जाएगा, 147 का, अगला प्रश्न समाजिक बुर समाजिक बावना का विकास करने के लिए निमनिकित में से कौन सा प्रयास सरवत्तम होता है, तो समाजिक बावना आपको विकास करना है बच्चों में, तो सरवत्तम विकल्प भी आपको चुनना है, तो सरवत्तम विकल्प आपको चुनना है, बच्चों को स्वास्त असपरदा के लिए तैयार करना, सरवत्तम विकल्प है, और अगला विद्यालों के विविन तेवरों का आयोजन करना, फ्रस्प का बात करना ऐट थकों को आयजन का जाएगा तो आप सीपर जाएंगी आप संग्रमन सी वाला भी कलब सई होगा अगर आप को यह प्रश्ण थोड़ा दिकत लगे तो मिलाईएगा लेकिन हमारे फर्ब से से वाला भी कलब सई होगा ठीक तो चलिए दोस्त हम इस वीडियो को समात करते हैं वीडियो पसंद आए तो चैनल को like, share, subscribe आप जरूर करिएगा और एक practice set और डालूँगा पांच practice set ज्यादा हो जाएगा इसके बाद एक practice set वो भी आजाएगा तो चलिए वीडियो समात करते हैं thank you, thank you for watching this video